Hello everybody, Sudha Murthy द्वारा लिखी कहानी How I Taught My Grandmother to Read. आइए इस कहानी को हिंदी में पढ़ते हैं। वर्णनकर्ता कहती है कि जब मैं 12 साल की थी तब मैं अपने दादा दादी के साथ उत्तर कर्नाटक के एक गांव में रहती थी। उस समय परिवहन की व्यवस्था अच्छी नहीं थी, इसलिए सुबह के अखबार दोपहर में मिलते थे। साप्ताहिक पत्रिका एक दिन देरी से आती थी। हम सभी बस का बेसब्री से इंतजार करते थे जो अखबार, साप्ताहिक पत्रिकाएं और डाक लेकर आती थी। उस समय त्रिवेणी कन्नड़ भाषा में एक बहुत लोकप्रिय लेखिका थी। वह एक अद्भुत लेखिका थी। उनकी लेखन शैली पढ़ने में आसान और बहुत प्रभावशाली थी। उनकी कहानियां आम लोगों के जीवन में जटिल मनोवैज्ञानिक समस्याओं से संबंधित होती थी और हमेशा बहुत रोचक होती थी। दुर्भाग्यवश कन्नड़ साहित्य के लिए वह बहुत कम उम्र में चल बसी। आज भी 40 साल बाद लोग उनके उपन्यासों की सराहना करते हैं। उनके एक उपन्यास जिसका नाम काशी यात्रा था, उस समय कन्नड़ साप्ताहिक करमवीर में धारावाहिक रूप से प्रकाशित हो रहा था। यह कहानी एक बूढ़ी महिला की काशी या वाराणसी जाने की तीव्र इच्छा के बारे में थी। अधिकांश हिंदू मानते हैं कि काशी जाना और भगवान विश्वेश्वर की पूजा करना सर्वोच्च पुण्य है। इस बूढ़ी महिला को भी यही विश्वास था और उस उपन्यास में उनके वहां जाने के संघर्ष का वर्णन किया गया था। कहानी में एक युवा अनाथ लड़की भी थी जिसे बूढ़ी महिला को प्यार हो जाता है, लेकिन उसकी शादी के लिए पैसे नहीं थे। अंत में वह बूढ़ी महिला काशी जाने के बजाय अपनी सारी बचत दे देती है। उसने कहा, इस अनाथ लड़की की खुशी काशी में भगवान विश्वेश्वर की पूजा से ज्यादा महत्वपूर्ण है। वर्णनकर्ता कहती है कि मेरी दादी कृष्णका कभी स्कूल नहीं गई, इसलिए उन्हें पढ़ना नहीं आता था। हर बुधवार को पत्रिका आती थी और मैं उन्हें कहानी का अगला एपिसोड पढ़कर सुनाती थी। उस समय वह अपना सारा काम भूल जाती और बड़े ध्यान से सुनती। बाद में वह पूरा पाठ याद से दोहरा सकती थी। मेरी दादी भी कभी काशी नहीं गई थी, इसलिए वह उपन्यास की नायिका के साथ खुद को जोड़ सकती थी। उनसे ज़्यादा कोई नहीं था जो यह जानने में इतनी रुचि रखता था कि कहानी में आगे क्या होगा, और वह हमेशा मुझसे इसे पढ़ने का आग्रह करती। काशी यात्रा में आगे क्या हुआ यह सुनने के बाद वह मंदिर के आंगन में अपने दोस्तों के पास जाती, जहां हम बच्चे भी छुपन छुपाई खेलने के लिए इकट्ठा होते थे।
वह अपने दोस्तों के साथ कहानी के नवीनतम एपिसोड पर चर्चा करती। उस समय मैं नहीं समझ पाती थी कि कहानी को लेकर इतनी बहस क्यों हो रही थी। एक बार मैं अपने चचेरे भाई बहनों के साथ पड़ोसी गाँव में एक शादी में गई। उन दिनों एक शादी बड़ी घटना होती थी। हम बच्चे खूब मज़े करते थे। हम खाते और खेलते रहते क्योंकि सभी बड़े व्यस्त होते थे, हमें बहुत आज़ादी मिलती थी। मैं कुछ दिनों के लिए गई थी, लेकिन एक सप्ताह तक वहीं रुक गई। जब मैं अपने गाँव वापस आई तो मैंने देखा कि मेरी दादी आँसू बहा रही थी। मैं हैरान थी क्योंकि मैंने उन्हें कभी भी सबसे कठिन स्थितियों में रोते हुए नहीं देखा था। मुझे चिंता होने लगी। मैंने पूछा, अव्वा, क्या सब ठीक है? आप ठीक तो हैं? मैं उन्हें अव्वा कहकर बुलाती थी, जिसका मतलब उत्तर कर्नाटक में बोली जाने वाली कन्नड़ में माँ होता है। उन्होंने सिर हिलाया, लेकिन कुछ नहीं कहा। मैं समझ नहीं पाई और उसे भूल गई। रात को खाने के बाद हम घर की खुली छत पर सो रहे थे। यह गर्मियों की रात थी और चाँद पूरा निकला हुआ था। अव्वा मेरे पास आकर बैठ गई। उनके प्यार भरे हाथों ने मेरे माथे को छुआ। मुझे एहसास हुआ कि वह कुछ कहना चाहती थी। मैंने उनसे पूछा, क्या बात है? उन्होंने कहा, जब मैं छोटी लड़की थी तो मेरी माँ चल बसी। मेरा ध्यान रखने वाला कोई नहीं था और मुझे मार्गदर्शन करने वाला भी कोई नहीं था। मेरे पिता व्यस्त रहते थे, उन्होंने फिर से शादी कर ली। उन दिनों लोग लड़कियों की शिक्षा को ज़रूरी नहीं मानते थे, इसलिए मैं कभी स्कूल नहीं गई। मैंने बहुत छोटी उम्र में शादी कर ली और बच्चे हो गए, मैं बहुत व्यस्त हो गई। बाद में मेरे पोते पोतियाँ हुए और मुझे तुम सबको खाना बनाकर खिलाने में बहुत खुशी महसूस होती थी। कभी कभी मुझे स्कूल न जाने का अफसोस होता था, इसलिए मैंने सुनिश्चित किया कि मेरे बच्चे और पोते पोतियाँ अच्छी शिक्षा प्राप्त करें। मुझे समझ नहीं आया कि मेरी बासठ साल की दादी मुझसे, एक बारह साल की लड़की से बीच रात में अपने जीवन की कहानी क्यों सुना रही थी। एक बात मुझे पता थी, मैं उनसे बेहद प्यार करती थी और ज़रूर कोई कारण रहा होगा कि वह मुझसे बात कर रही थी। मैंने उनका चेहरा देखा, वह खुश नहीं लग रही थी और उनकी आँखों में आँसू थे। वह एक सुंदर महिला थी जो लगभग हमेशा मुस्कुराती रहती थी। आज भी मैं उनके चेहरे पर चिंता की अभिव्यक्ति को नहीं भूल सकती। मैंने आगे बढ़कर उनका हाथ थाम लिया।
अव्वा, रोइए मत, क्या बात है? क्या मैं आपकी किसी भी तरह से मदद कर सकती हूँ? हाँ, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। जब तुम गए थे तब कर्मवीर मैगजीन आई। मैंने मैगजीन खोली। मैंने काशी यात्रा की कहानी के साथ आने वाली तस्वीर देखी और मैं लिखा हुआ कुछ भी समझ नहीं पाई। कई बार मैंने पन्नों पर हाथ फेरा, चाहती थी कि लिखा हुआ समझ में आ जाए, लेकिन मैं जानती थी कि यह संभव नहीं है। काश मैं पढ़ी लिखी होती। मैंने तुम्हारे लौटने का बेसब्री से इंतजार किया। मुझे लगा कि तुम जल्दी आओगी और मेरे लिए पढ़ोगी। मैंने सोचा भी था कि उधर गांव में जाकर तुमसे पढ़ने के लिए कहूं। मैं इस गांव में किसी से पूछ सकती थी, लेकिन मुझे बहुत शर्म आ रही थी। मैं बहुत निर्भर और असहाय महसूस कर रही थी। हम धनी हैं, लेकिन जब मैं स्वतंत्र नहीं हो सकती तो पैसे का क्या फायदा है? मैं नहीं जानती थी कि क्या उत्तर दूं। अव्वा ने बात जारी रखी, मैंने फैसला किया है कि मैं कल से कन्नड़ वर्णमाला सीखना शुरू करूंगी। मैं बहुत मेहनत करूंगी। मैं दशहरा के सरस्वती पूजा के दिन को सीखने का अंतिम तारीख मानकर सीखूंगी। उस दिन मुझे अकेले एक उपन्यास पढ़ने में सक्षम होना चाहिए। मैं स्वतंत्र होना चाहती हूँ। मैंने उनके चेहरे पर दृढ़ संकल्प देखा, फिर मैं उन पर हंसी। अव्वा, बासठ साल की उम्र में आप वर्णमाला सीखना चाहती हैं? आपके बाल सफेद हो चुके हैं, हाथ झुर्रीदार हैं, आप चश्मा पहनती हैं और रसोई में इतना काम है। मैंने बचकानी हरकत करते हुए उस बूढ़ी महिला का मजाक उड़ाया, लेकिन उसने सिर्फ मुस्कुरा दिया। अगर आप किसी अच्छे कारण के लिए दृढ़ संकल्पित हैं तो आप किसी भी बाधा को पार कर सकते हैं। मैं किसी से भी ज्यादा मेहनत करूंगी, लेकिन मैं यह करूंगी। सीखने के लिए कोई उम्र सीमा नहीं होती। अगले दिन से मैंने उसकी ट्यूशन शुरू कर दी। अव्वा एक अद्भुत छात्रा थी। उन्होंने जो होमवर्क किया वह अद्भुत था। वह पढ़ती, दोहराती, लिखती और याद करती। मैं उनकी अकेली शिक्षिका थी और वह मेरी पहली छात्रा थी। उस समय मुझे नहीं पता था कि एक दिन मैं कंप्यूटर साइंस की शिक्षिका बनूंगी और सैकड़ों छात्रों को पढ़ाऊंगी। दशहरा त्योहार सामान्य रूप से आया। मैंने चुपके से काशी यात्रा खरीदी, जो उस समय तक एक उपन्यास के रूप में प्रकाशित हो चुकी थी।
मेरी दादी ने मुझे पूजा स्थल पर बुलाया और मुझे एक स्टूल पर बैठने को कहा। उन्होंने मुझे एक फ्रॉक उपहार में दी। फिर उन्होंने कुछ असाधारण काम किया। उन्होंने झुककर मेरे पैर छुए। मैं आश्चर्यचकित और स्तब्ध रह गई। बड़े लोग कभी युवाओं के पैर नहीं छूते। हम हमेशा भगवान, बड़े और शिक्षकों के पैर छूते हैं। हम इसे सम्मान का प्रतीक मानते हैं। यह एक महान परंपरा है, लेकिन आज इसका उल्टा हो गया था। यह सही नहीं था। उन्होंने कहा, मैं एक शिक्षिका के पैर छू रही हूँ, अपनी पोती के नहीं। एक ऐसी शिक्षिका जिसने मुझे इतने प्यार और ध्यान से पढ़ाया कि मैं इतने कम समय में किसी भी उपन्यास को आत्मविश्वास के साथ पढ़ सकती हूँ। अब मैं स्वतंत्र हूँ। शिक्षक का सम्मान करना मेरा कर्तव्य है। क्या हमारे शास्त्रों में यह नहीं लिखा है कि शिक्षक का सम्मान किया जाना चाहिए, चाहे उसकी लिंग और उम्र कुछ भी हो? मैंने भी उन्हें नमस्कार करते हुए उनके पैर छुए और मैंने अपनी पहली छात्रा को अपना उपहार दिया। उन्होंने उसे खोला और उन्होंने मेरा उपहार त्रिवेणी द्वारा लिखे उपन्यास के शीर्षक काशी यात्रा के लेखक और प्रकाशक का नाम पढ़ा। तब मुझे पता चला कि मेरी छात्रा ने शानदार तरीके से सफलता प्राप्त की है। शुक्रिया।